हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। यह वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आपके भारतीय संविधान में कितने महत्वपूर्ण आर्टिकल है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। यदि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पॉलिटी आती है और पॉलिटी से अनुच्छेद से क्वेश्चन बनते हैं। तो आज हम लोग जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल्स हैं उसको देख लेंगे और रिवीजन करेंगे। देखिए, आर्टिकल शुरू करने से पहले हम भारतीय संविधान को जान लेते हैं कि भारतीय संविधान आखिर क्या है। तो यह भारत का प्रमुख विधिक दस्तावेज है। क्या है? विधिक दस्तावेज है, यानी कानून ऐसा दस्तावेज है जिसके ऊपर कोई नहीं, सबसे प्रमुख दस्तावेज यही है जो कानून बनाता है। और क्या करता है ये? तो यह सरकार की रूपरेखा बनाता है कि सरकार किस प्रकार से, किस प्रकार की होगी और सरकार का संचालन किस प्रकार से होगा, इसके प्रावधानों का ये उल्लेख करता है। भारतीय संविधान में कुल 22 भाग हैं। कुल कितने हैं? 22 भाग हैं। इसके अलावा ये जो भाग हैं ये अलग-अलग विषयों का उल्लेख करते हैं कि एक भाग में क्या होगा, दूसरे भाग में क्या होगा और तीसरे भाग में क्या होगा। और इन अनुच्छेद, जिन भागों को अनुच्छेदों के रूप में बांटा गया, किसके? अनुच्छेदों के रूप में बांटा गया है। और अनुच्छेद हमारे कितने हैं? तो मूल संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हमारे देखने को मिलते हैं। और आज हम लोग यही तीन सौ पचानवे अनुच्छेद देखेंगे कि इनमें से कौन से अनुच्छेद आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। और भारतीय संविधान में बाईस सॉरी बारह अनुसूचियां हैं। कितनी है? बारह अनुसूचियां हैं जो मूल संविधान में। तो अब हम लोग देखेंगे भाग एक, जो संविधान का भाग एक है उसको देखेंगे हम लोग। तो भाग एक जो कहता है संघ और उसका राज्य क्षेत्र, भारत का नाम क्या होगा, जो हम अपने देश का नाम लेते हैं उसका नाम क्या है, और उसके अंतर्गत जो राज्य आते हैं उनका नाम, उनकी सीमाएं, ये सब कौन निर्धारण करेगा, भाग एक में बताई गई हैं। जैसा कि अनुच्छेद एक कहता है कि संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। संघ का नाम क्या होगा हमारा, वो है भारत, भारत दैट इज इंडिया या इंडिया दैट इज भारत. ये क्या है, संघ का नाम है। और राज्य क्षेत्र जो भारत की सीमाएं हैं उसको राज्य क्षेत्र में इंकोट किया गया है, डिनोट किया गया है। तो आर्टिकल एक आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल दूसरा भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें कहा गया नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना। यदि भारत कोई दूसरे राज्य पर आक्रमण करता है या कब्जा करता है तो उस राज्य को अपने देश में मिलाने का जो पावर अनुच्छेद पावर जो संविधान देता है आर्टिकल 2 के अंतर्गत देता है कि संविधान ये बताता है कि आप दूसरे का कंट्री को एक्वायर करते हैं, किसी दूसरे राज्य को एक्वायर करते हैं तो उसे आप अपने देश में मिला सकते हैं। इसके बाद अनुच्छेद 2 का ये निरसित कर दिया गया है। क्या कर दिया? निरसित कर दिया गया है, यानी हटा दिया गया है। आगे अनुच्छेद 3, अनुच्छेद 3 क्या कहता है? नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं और नामों में परिवर्तन। अर्थात जो देखिए जो आर्टिकल 3 है ये किन पे लागू होता है? तो ये वर्तमान में जो राज्य भारत में है, वर्तमान राज्यों पर जो भारत में है, भारत में है, यह इन पर लागू होता है। कैसे लागू होता है कि जो नए राज्य, जैसे मान लीजिए आंध्र प्रदेश को ले लीजिए, तो आंध्र प्रदेश को बांटना, उसकी सीमाएं, जैसे आंध्र प्रदेश से काट कर तेलंगाना बना दिया गया तो सीमा निर्धारण कर दी गई, नहीं उसकी सीमा को काट दिया गया। और नामों में परिवर्तन, किसी प्रदेश का नाम, जैसे मान लीजिए उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश को अगर कोई नया नाम मिल जाए, मान लीजिए उत्तम प्रदेश, उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश कर दिया गया, तो नाम परिवर्तन हुआ ना, तो ये पावर ये किसके अंतर्गत आता है? अनुच्छेद 3 के अंतर्गत आता है। तो अनुच्छेद 3 भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और अनुच्छेद 4 ये क्या कहता है? तो ये अनुच्छेद 2 और अनुच्छेद 3 के अधीन बनाई गई विधियां जो हैं, तो इन विधियों को संसद जो है अब संविधान को ये पावर देता है कि अनुच्छेद 2 और 3 को लागू कराएं। और क्या है? पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के संशोधन तथा अनुपूरक अनुषांगिक परिणामों के विषयों पर उपलब्ध करने के लिए अनुच्छेद 2 और 3 के अधीन बनाई गई विधियां। ठीक है, तो ये चारों आर्टिकल आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, ये चारों कैसे आर्टिकल हैं आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो इसको मैं कुछ अलग रंग से कर देता हूँ। ठीक है, जो इंपॉर्टेंट होंगे उसको मैं ब्लू पेन से कर दूंगा। ठीक है, ब्लू पेन से टिक कर दूंगा। थोड़ा मोटा है, पतला कर लेते हैं ताकि आपको नोट्स मिलने में आसानी हो जाए। तो अनुच्छेद 1, 2, 3 और 4 ये आपके लिए चारों इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं हम लोग भाग 2। देखिए यदि वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए, यानी जो वर्तमान में क्लास चल रही है उसकी यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको बस एक काम करना है। काम ये करना है आपको कि आपको प्ले स्टोर पे जाना है और एग्ज़ाम वेब ऐप इसको डाउनलोड कर लेना है।
वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। इसके अलावा यदि आपको कोई परेशानी आती है तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है seven nine zero four five four zero seven four double zero, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा आप nine six four three six two two eight zero one, ये दो नंबर हमारे व्हाट्सएप हैं, व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको कोई दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है, इसके अलावा आपको कोई और नोट्स लेने हैं, सारी जानकारी आपको इन दो नंबरों पर मिल जाएगी। तो आपको क्या करना है, या तो आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए या तो आप इन नंबरों पर संपर्क कर लीजिए, आपको सारी जानकारी हम लोग प्रदान कर देंगे। तो अब देखते हैं भाग दो। भाग दो क्या कहता है, नागरिकता के बारे में हमें बताता है कि भारतीय नागरिकता कैसी होगी, भारत के जो लोग होंगे उन्हें भारतीय कैसे कहा जा सकता है। तो सबसे पहले अनुच्छेद पाँच काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये क्या बताता है, संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता कैसे, यानी देखिए छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी 1950 को हमारा संविधान बनके लागू हुआ था और तब तक किन लोगों को नागरिकता दी जाए ये अनुच्छेद पाँच बताता है। ठीक है, आगे देखिए अनुच्छेद छः, अनुच्छेद छः और सात, देखिए ये जो अनुच्छेद थे ये वर्तमान परिस्थितियों को देखकर बनाए गए थे। वर्तमान परिस्थितियां कैसी, तो मार्च एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस, ये डेट यदि आपको याद ना हो तो मैं बता दूं इसमें क्या हुआ था, पार्टीशन हुआ था हमारा। पार्टीशन यानी बंटवारा हुआ था। बंटवारा किसका हुआ था, भारत का और पाकिस्तान का हुआ था, इंडिया एंड पाकिस्तान का हुआ था। तो जो लोग पाकिस्तान से भारत आए या भारत से पाकिस्तान गए और इसके बाद पुनः भारत आए, इन लोगों के लिए ये अनुच्छेद बनाए गए थे। अनुच्छेद छह में क्या कहा जाता है, तो ये कहा जाता है पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों की नागरिकता के अधिकार। जो लोग पाकिस्तान से भारत को आए थे उनके लिए ये अनुच्छेद बनाया गया था। इसके अलावा अनुच्छेद सात, ये पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता का अधिकार, यानी जो व्यक्ति कौन से थे जिन्हें पता चल गया कि क्या पार्टीशन होने वाला, तो वो पहले से ही पाकिस्तान चले गए, लेकिन मार काट को देखकर, क्योंकि पार्टीशन हो रहा था, दंगे हो रहे थे, तो इन सबको देखकर उनका मन उठा या उनको पाकिस्तान में अच्छा नहीं लगा, उन्होंने सोचा कि चलिए वापस इंडिया चलते हैं। तो वो जब वापस इंडिया आए तो क्योंकि जो वो जा चुके थे तब उन्हें क्या हो गया था, वो भारतीय नागरिकता खो चुके थे। तो ऐसे में उन लोगों को पुनः नागरिकता देने के लिए आर्टिकल सात आता है। तो आर्टिकल सात इसलिए आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाएगा। तो आर्टिकल छः और सात ये दोनों आपके लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो ये भी आपके लिए पाँच के पाँच छः सात ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आठ भी इंपॉर्टेंट है, नौ भी इंपॉर्टेंट है, दस भी इंपॉर्टेंट है, ग्यारह भी इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं आठ क्या कहता है। तो आठ कहता है भारत से बाहर रहने वाले भारतीय उद्भव के, याद रखना आपको, भारतीय उद्भव के कुछ व्यक्तियों की नागरिकता के अधिकार। ये किन के लिए लाया गया था? तो ये उन लोगों के लिए लाया गया था जो भारत से बाहर रहकर भारत की आज़ादी के लिए जिन्होंने कार्य किया था। जैसे कि लाला हरदयाल, वो कहाँ थे? वो भारत में रहते, भारत से बाहर रहते थे, ब्रिटेन में रहते थे। तो जब भारत आज़ाद हुआ तब वो वही कहाँ थे? ब्रिटेन में थे। तो उनके लिए इस प्रकार के व्यक्ति के जो भारत से बाहर रह रहे थे उनके लिए ये नागरिकता का कानून लाया गया। उन्होंने कहा कि यदि आप भारत से बाहर रह रहे हैं लेकिन आपके माता पिता में से कोई एक यदि भारत में जन्मा है तो भी आप भारतीय नागरिकता के अधिकारी होंगे। इसके अलावा यदि आपके बच्चे पैदा होते हैं तो भी वो भारतीय होंगे। आगे देखिए आर्टिकल नौ क्या कहता है? तो ये आर्टिकल नौ कहता है विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने वाले व्यक्तियों को नागरिक ना होना। यानी भारतीय संविधान क्या कहता है? भारतीय संविधान आपको एकल नागरिकता का दर्जा देता है। एकल नागरिकता क्या होती है? एकल नागरिकता ये होती है कि आप किसी एक देश के ही नागरिक बन सकते हैं। तो भारतीय संविधान या भारतीयता एकल नागरिकता पर आधारित है। यदि आप स्वेच्छा से किसी दूसरे देश की नागरिकता स्वीकार कर लें तो आपकी ऑटोमेटिक भारतीय नागरिकता खत्म हो जाएगी। जैसे कि कोई व्यक्ति अमेरिका गया, पढ़ने गया या रहने, बिजनेस करने गया, उसने क्या किया, उसने स्वेच्छा से अमेरिका की नागरिकता ग्रहण कर ली। तो जिस दिन वह जिस सेकंड अमेरिका की नागरिकता ग्रहण करेगा वह भारत की नागरिकता खो देगा। आगे देखिए, नागरिकता के अधिकारों का बना रहना, यह आर्टिकल टेन के अंतर्गत आता है कि कौन से आपको आर्टिकल देंगी, कौन सा पावर आपको देता है कि आपकी नागरिकता बनी रहेगी। और आर्टिकल ग्यारह क्या कहता है, संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार का विधि द्वारा विनियमित किया जाना। देखिए, जब संविधान लागू हो गया यानी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हो गया, तो जो ऊपर आपको आर्टिकल बताए गए थे उसमें तो ये बताया गया कि देखिए क्या है कि जिस दिन संविधान लागू हुआ है उस दिन तक आप इस प्रकार से नागरिकता ग्रहण कर सकते हैं। अब मान लीजिए कोई उन्नीस सौ अट्ठानवे में आया, कोई व्यक्ति उन्नीस सौ अट्ठानवे में आया, उसे भारतीय नागरिकता चाहिए, तो क्या करेंगे? इस प्रकार से जो ऊपर का आर्टिकल है उसमें तो कोई कम बचा नहीं, तो इस प्रकार को देखते हुए आर्टिकल ग्यारह ग्यारह ये कहता है, ये संसद को ये पावर देता है कि आप नागरिकता संबंधी कानून बना सकते हैं और आप जो जो चाहे कर सकते हैं। यदि आपको किसी की नागरिकता छीननी है तो आप छीन भी सकते हैं, किसी को नागरिकता देनी है तो दे भी सकते हैं अपने हिसाब से। तो ये संसद को अधिकार है कि आप नागरिकता से संबंधित कानून बना सकते हैं। तो यदि क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए कि नागरिकता संबंधी अधिकार किसके पास है, तो संसद के पास है, या नागरिकता संबंधी कानून बनाने अधिकार किसके पास है, संसद के पास है। इसके अलावा एक क्वेश्चन ये भी आता है कि किस मंत्रालय के पास है, तो गृह मंत्रालय। कौन सा है? गृह मंत्रालय के पास अधिकार है नागरिकता संबंधी कानून बनाने के। तो ये आपको याद रखना है। आगे देखिए भाग तीन, भाग दो हमारा हो गया है, अब भाग तीन देखेंगे। भाग तीन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें दिए गए हैं आपके मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो मूल अधिकार हमारे हैं वो कहाँ से कहाँ तक है, तो बारह से छत्तीस तक है, पैंतीस तक सॉरी है, ठीक है। तो आर्टिकल बारह क्या कहता है? आर्टिकल बारह मूल अधिकार जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं उसकी परिभाषा बताता है। क्या बताता है? परिभाषा बताता है, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आर्टिकल तेरह भी इंपॉर्टेंट है। ये क्या बताता है? तो ये बताता है मूल अधिकारों के असंगत तथा उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां। ये जानकारी आर्टिकल तेरह के अधीन आती है। आगे देखिए समता का अधिकार। तो सबसे पहले देखिए कि आपको एक क्रम भी याद रखना है कि किस प्रकार से किस क्रम में जो अधिकार बताए गए हैं। जैसे कि सबसे पहले जो आपका आता है वो है समता का अधिकार आता है कि सभी लोग भारत में रहने वाले सभी लोग समान होंगे, चाहे वो जाति से किसी भी जात से, चाहे कोई ब्राह्मण हो या वैश्य हो या क्षत्रिय हो या शूद्र हो, आप हर जाति से समान व्यवहार लिया जाएगा। ये नहीं कि आप ऊंची जात के हैं कोई नीची जात का है तो असमान व्यवहार किया जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं होगा। या फिर आपको धर्म के नाम पर कोई मुस्लिम है या कोई हिंदू है, इसके नाम पर भी आपको समानता दी जाएगी, आप सभी के लिए समान होंगे। भाषा के आधार पर भी आप समान होंगे, चाहे वो आप हिंदी बोल रहे हो या तमिल बोल रहे हो, आपको समानता का अधिकार दिया जाएगा, आप समान रूप से आपकी बात सुनी जाएगी। तो देखिए आर्टिकल चौदह क्या कहता है, तो ये विधि के समक्ष समता, यानी कानून के समक्ष आप सभी लोग समान होंगे, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे वो ब्राह्मण हो, क्षत्रिय, वैश्य हो, शूद्र हो, कोई भी हो, आप विधि के समक्ष समान होंगे, यानी कानून, ठीक है, विधि यानी कानून के समक्ष सभी लोग समान हैं। तो आर्टिकल चौदह आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। आर्टिकल पंद्रह भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्या है? धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, यानी आप इन जो आपके बताए गए हैं पांच धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान पे आप पर भेद नहीं किया जाएगा, आपको समान रूप से ट्रीट किया जाएगा। अगला देखिए सोलह भी इंपॉर्टेंट आपके लिए, लोक नियोजन के विषय के अंतर्गत विषय में अवसर की समानता आपको दी जाएगी, आपको हर प्रकार से समानता दी जाएगी। अस्पृश्यता का अंत होगा, छुआछूत का अंत होगा, आर्टिकल सत्रह भी इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल अठारह उपाधियों का अंत, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि लोग जब ऐसे समझो आप कि जब अंग्रेज थे तो क्या होता था, जो लोग थे उनको उपाधियां दी जा, दी जाती थी, जैसे राजा रणजीत सिंह, महाराजा, ये सब क्या उपाधियां है ना, तो उपाधियों का अंत कर दिया गया, आपका बस नाम होगा, आपके आगे उपाधि नहीं हो सकती है, ठीक है। तो उपाधियों का अंत कर दिया गया, सभी लोग समान रूप से देखे जाएंगे। तो आर्टिकल जो फंडामेंटल राइट्स में समता का अधिकार आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कितने आर्टिकल आते हैं? पाँच आर्टिकल आते हैं, पांचों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके स्वतंत्रता अधिकार, इसमें क्या कौन कौन से आपको अधिकार दिए गए स्वतंत्रता के? तो वाक्य स्वतंत्रता आदि विषयों पर कुछ अधिकार का संरक्षण, यानी आप कोई भी बात कर सकते हैं, ठीक है, आपको इस बात की स्वतंत्रता है। उन्नीस इंपॉर्टेंट है। बीसवा देखिए तो अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण आपको दिया जाएगा। आर्टिकल 21 क्या कहता है? आर्टिकल 21 कहता है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, आपको जीवन का अधिकार होगा। आर्टिकल 21 ये बात करता है। वो आर्टिकल 22 बात क्या करता है? तो कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निषेध से संरक्षण, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर एक दिया नहीं गया, मैं आपको बता दे रहा हूँ। आर्टिकल 21 ए, अनुच्छेद 21 ए, आर्टिकल 21 ए, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये क्या कहता है? तो ये कहता है, थोड़ा पेन छोट पतला कर लूँ ताकि आपको जन समझ में आ जाए, ठीक है। तो ये कहता है छह से चौदह वर्ष के बच्चों को, छह से चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार, किसका है? शिक्षा का अधिकार, ये आर्टिकल 21 से कहता है। इसके अलावा जैसे कि आप 21 में देखो, आर्टिकल 21 में तो निजता का अधिकार क्या है? निजता का अधिकार भी आपको देखने को मिलेगा आर्टिकल 21 में, निजता का अधिकार, ये सब किसमें आएगा? आर्टिकल 21 के अंतर्गत आएगा। तो यहाँ आपके लिए आर्टिकल 21 काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। आगे देखिए तीसरे नंबर पे क्या आता है? शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है, किसके विरुद्ध? शोषण के विरुद्ध अधिकार इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अनुच्छेद 23 इसमें आता है। अनुच्छेद 23 क्या कहता है? तो ये कहता है मानव के दुर्व्यापार तथा बालक श्रम का प्रतिषेध करना इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। आर्टिकल 23 इसमें आप समझो ऐसे कि जो मानव है, ठीक है, मानव का देह व्यापार करना, उसके शोषण करना, ये आप उसका प्रतिषेध कर सकते हैं। इसके अलावा बेगारी का और बलात् श्रम का, यानी बल से श्रम लेना आपको, बंधुआ मजदूर वगैरह, ठीक है, जो बंधुआ मजदूर होते हैं बलात् श्रम लिया जाता ना उनसे, तो ये सब उसका प्रतिषेध होगा। आर्टिकल 23 इसमें कहता है। आर्टिकल 24 का कहता है, तो ये कहता है कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, किसका है? बालकों के नियोजन, यानी बच्चों से आप काम नहीं करा सकते हैं कारखानों में, ठीक है। तो आर्टिकल 24 भी आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट बन जाता है।
आगे देखिए चौथे नंबर पे क्या आता है, चौथा जो अधिकार है हमको चौथा अधिकार प्राप्त होता है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। आपको धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार दिया जाता है और इसमें आता है सबसे पहले आर्टिकल 25, इसमें कहता है अंतःकरण की और बुद्ध धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। यानी आप अपने धर्म को मान सकते हैं, उसके आचरण को फॉलो कर सकते हैं और अपने धर्म का प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं। आर्टिकल 25 आपको ये अनुमति देता है, अनुच्छेद 25 आपको ये अनुमति देता है। आगे देखिए आर्टिकल 26 ये क्या कहता है, तो ये कहता है धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। यानी आप जो भी आपके धार्मिक कार्य है वो उसको आप कर सकते हैं। जैसे हिंदू धर्म में क्या है, तो हिंदू धर्म में है पूजा करना, मुस्लिम धर्म में क्या है नमाज करना, सड़कों पे जो नमाज करते हैं, उसी प्रकार से आप जो कार्य हैं हिंदू धर्म में जैसे हवन करना, इन सब कार्यों को करने की आपको स्वतंत्रता है। आगे देखिए आर्टिकल 27, किसी विशेष धर्म की अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता। और आर्टिकल 27, कुछ शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता। तो जो आपका 28 है ये आपके लिए इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है, तो इसको हम लोग स्किप करेंगे। और 27 आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो ये हमारा स्किप कर देंगे, ठीक है, ये इतना खास आपके लिए है नहीं। ऐसा मैंने देखिए स्किप कर दिया, इसका मतलब ये नहीं कि बिल्कुल खराब कभी एग्जाम में आएगा नहीं, आ सकता है, लेकिन इसको इसके बारे में कुछ खास पढ़ना नहीं है, इतने में ज़्यादा जानकारी नहीं देनी है। याद आ गया तो ठीक है, नहीं याद आया तो कोई बात नहीं। आगे देखो अगला कौन सा हमारा है, अगला हमारा है आर्टिकल 29। ये कहता देखिए पांचवा, सॉरी इससे पहले देखिए पांचवा अधिकार क्या हमारे पास है, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार हमारे पास है। तो इसमें सबसे पहले आता है आर्टिकल 29, इसमें कहा गया अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण बताया गया आर्टिकल 29 में। और आर्टिकल 30 ये कहता है कि शिक्षा संस्थाओं की स्थापना करना, प्रशासन करने का और अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, ये आर्टिकल 30 बताता है। दोनों आर्टिकल आपके इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 31 तो आपके लिए निश्चित हो गया है, तो ये आपको इसमें ध्यान नहीं देना है। कुछ विधियों की ब्यादरी ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसको भी हम लोग स्किप करेंगे, ठीक है। ये तीनों आप ये ठीक है, यहाँ से आप स्किप करेंगे, ठीक है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, तो ये भी आपके में कुछ इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आर्टिकल 32, इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए उपचार, और आर्टिकल 32 ए तो निष्कृत कर दिया गया है। और आगे भी आपके लिए कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं, तो इसको भी हम लोग पूरा ही स्किप करेंगे, ठीक है, इसको भी हम लोग पूरा स्किप करेंगे, इतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं है। आगे देखिए भाग 4, तो अब हम लोगों ने अधिकार पढ़ लिए हैं, ठीक है, 35 तक हमारे थे, कहाँ से कहाँ तक, मूल अधिकार, सॉरी मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार ये कहाँ से कहाँ तक है? तो ये हैं बारह to thirty five, twelve to thirty five, ये हमारे मौलिक अधिकार है। तो ये आपको याद रखना है। तो इसके साथ ही हमारा भाग तीन खत्म होता है। अब हम लोग देखेंगे भाग चार। तो भाग चार में क्या है आपके राज्य के नीति निदेशक तत्व, ये शामिल किया गया, डीपीएसपी को शामिल किया गया है। तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट है? तो सबसे पहले क्या है देखिए हम लोग, तो सबसे पहले जो नंबर आता है वो है परिभाषा। राज्य के नीति निदेशक तत्वों की परिभाषा क्या होगी, ये सबसे पहले आपके दिमाग में या क्वेश्चन ये आता है। तो ये इतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, तो इसको नहीं देखेंगे उतना। आगे देखिए अगला कौन सा है, इस भाग में अंतर्विष्ट तत्वों को लागू करना, तो ये भी आपके लिए इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। राज्य लोक कल्याण की प्रवृत्ति के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाए रखना, ये भी इतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। आगे राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति तत्व, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उनतीस उनतालीस ए, वो पर उनतालीस उनतालीस और उनतालीस ए, सामान्य न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सामान्य न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता प्रदान करना, ये आर्टिकल उनतालीस ए कहता है। इसके बाद आर्टिकल चालीस, तो आर्टिकल चालीस ग्राम पंचायतों का संगठन, क्या है? ग्राम पंचायतों का संगठन इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा आपके लिए। थोड़ा सा कलर चेंज करेंगे जरा। ग्राम पंचायतों का संगठन, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और आगे देखिए इकतालीस, इकतालीस क्या कहता है, कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार, तो ये आपके लिए इतना खास इंपॉर्टेंट है नहीं, हालांकि अच्छा है लेकिन इतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। आगे काम करने की न्याय न्याय संगत और नानवोचित दशाओं का, का तथा प्रसूति सहायता उपबंध, ये भी इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। और कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी आदि, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कर्मकार यानी जो मजदूर हैं उनकी मजदूरी के लिए इसमें डीपीएसपी में कहा गया। और उनतालीस, उनतालीस का क्या कहता है, उद्योगों में प्रबंध में कर्मकारों का भाग लेना, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। आगे देखिए अनुच्छेद चवालीस, ये क्या कहता है, नागरिकों के लिए एक सरल एक समान सिविल संहिता, क्या है, एक समान सिविल सहायता, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए अनुच्छेद चवालीस। आगे देखिए आगे क्या है, बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का उपबंध आर्टिकल 45 कहता है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आर्टिकल 46 अनुच्छेद छियालीस, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य दुर्बल वर्गों के शिक्षा और अन्य अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि, ये इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। और पोषाहार स्तर, जीवन स्तर को ऊंचा करने तथा लोक स्वास्थ्य का सुधार करने का राज्य का कर्तव्य, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नहीं है। आर्टिकल सैंतालीस भी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखिए अनुच्छेद अड़तालीस, कृषि और पशुपालन, पशु पशुपालन का संगठन, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए अड़तालीस का ये क्या कहता है, तो पर्यावरण का संरक्षण करना और संवर्धन करना, वन तथा वन्य जीवों की रक्षा करना, ये अड़तालीस का कहता है। ये भी आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आगे देखिए आगे क्या हमारा है, तो राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण करना। स्मारकों जैसे क्या है हमारा, इंडिया गेट हो गया, और क्या है, लाल किला हो गया, ये सब क्या है, राष्ट्रीय महत्व के स्मारक हैं। इसके अलावा कुछ स्थान हैं और जो वस्तुएं हैं जो राजा महाराजाओं द्वारा इस्तेमाल की गई थी, या इसके अलावा जो कुछ ऐसी ऐतिहासिक वस्तुएं जो कैसी हैं, स्मारक के स्मारक स्मरणीय के रूप में हैं, तो वो उसका संरक्षण करना, ये आर्टिकल उनचास कहता है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आर्टिकल पचास, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्या कहता है, कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण। क्या है, कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा, इसको भी हमें याद रखना है। और इसमें आपको देखिए, हाँ आर्टिकल अड़तालीस, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो इसको भी आपको याद रखना है। अब आर्टिकल क्या है, इक्यावन, आर्टिकल इक्यावन जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की वृद्धि, तो ये भी आपके लिए उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसको भी हम लोग स्किप करेंगे। अब आता है भाग चार का, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो डीपीएसपी है आपका, राजकीय नीति निर्देशक तत्व, ये कहाँ से कहाँ तक रहते हैं, तो ये आपके रहेंगे छत्तीस से लेकर इक्यावन तक। इक्यावन का ये क्या कहता है, ये मूल कर्तव्य के बारे में बताता है। किसके बारे में, मूल कर्तव्य के बारे में बताता है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये आर्टिकल कौन सा हमारा है, तो इक्यावन का। चलिए इसके बारे में थोड़ी सी हम लोग बात कर लेंगे जरा सी। तो देखिए मूल जो है हमारा मूल कर्तव्य, ठीक है, मूल कर्तव्य इसके बारे में कहेंगे तो जो मूल कर्तव्य, सबसे पहले बात करें कुल कितने मूल कर्तव्य हमारे हैं, कुल मूल कर्तव्य तो ये कितने हमारे आएंगे सबसे पहले, तो ये आएंगे कुल ग्यारह। कितने हैं? ग्यारह हैं। दस को बात करेंगे, देखिए जो मूल संविधान था हमारा उसमें मूल कर्तव्य नहीं थे, लेकिन शामिल किए जाते हैं। तो दस जो मूल कर्तव्य हैं इनको शामिल किया जाता है बयालीसवें संविधान संशोधन में। ठीक है, संविधान संशोधन। और आप सभी को पता होगा कि बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था, तो कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर को हुआ था। ये आप सभी को पता होना चाहिए कि बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था। इसके बाद ग्यारहवां जोड़ा जाता है, वो जाता जाता है कब? छियालीसवें संविधान संशोधन में, छियालीसवें संविधान संशोधन। और ये कब हुआ था? तो ये हुआ था हमारा दो हज़ार दो में, ग्यारहवां। ठीक है, ग्यारहवां कर्तव्य, दसवां कर्तव्य और ग्यारहवां कर्तव्य। अब ग्यारहवें कर्तव्य में आखिर कैसा क्या कहा गया है, तो ग्यारहवां कर्तव्य कहता है जो छह से चौदह वर्ष के बच्चे हैं, बच्चों को शिक्षा का अवसर प्रदान करना, शिक्षा का अवसर प्रदान करना। और किसका ये कर्तव्य है? कर्तव्य किसका है? तो ये माता पिता, माता पिता अभिभावक, ये इनका कर्तव्य है कि आप बच्चों को क्या करें, शिक्षा प्रदान करवाएं, ये आपके कर्तव्य हैं। अब देखिए तो आर्टिकल चार का मूल कर्तव्य हम लोगों ने देख लिए। अब हम लोग क्या देखेंगे, तो अब हम लोग देखेंगे भाग पांच। भाग पांच में क्या है हमारा, तो सबसे पहला आता है अध्याय जो पहला हमारा आता है वो यूनियन, संघ, केंद्र सरकार। तो इसके बारे में देखें तो इसमें अध्याय पहला जो आता है कार्यपालिका, जो कार्यपालिका है उसके बारे में बताया गया है। कार्यपालिका में सबसे पहले बताया गया है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, क्योंकि उपराष्ट्रपति पहले क्यों लिया गया, क्योंकि यह भारत का प्रथम नागरिक है, सर्वोच्च यही है। ऐसा नहीं है कि आपको देखिए सबसे ज्यादा पावर तो प्रधानमंत्री के पास है, लेकिन जो सर्वोच्च है, सर्वोच्च व्यक्ति है वो राष्ट्रपति ही है हमारे। इसके बाद उपराष्ट्रपति आते हैं। तो उपराष्ट्रपति के बारे में जानकारी दी गई है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। ये किसमें कहा गया है? अनुच्छेद बावन में कहा गया है। इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अनुच्छेद बावन में कहा गया है। आगे अनुच्छेद तिरपन, संघ की कार्यपालिका की शक्तियां। जो यूनियन हमारा है, संघ है, उसके कार्यपालिका की क्या क्या शक्तियां होंगी, ये कौन डिफाइन करेगा, ये कौन बताता है, ये कौन बता, तो आर्टिकल तिरपन बताता है। आर्टिकल चौवन, राष्ट्रपति का निर्वाचन, जो हमारे राष्ट्रपति होंगे उनका किस प्रकार से चुनाव होगा, ये सब बताता है आर्टिकल चौवन बताता है। आर्टिकल पचपन कहता है राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति क्या होगी, ये आर्टिकल पचपन बताता है। रीति ये क्या समझो, आप समझोगे कि प्रणाली, प्रणाली।
ठीक है, प्रणाली मतलब किस प्रकार कौन कौन लोग आएंगे, किस प्रकार से क्या होगा, किस प्रकार से क्या होगा, ये सब प्रणाली के अंतर्गत आता है। और ऊपर चौवन की बात करें, निर्वाचन यानी राष्ट्रपति क्या होगा, राष्ट्रपति जो पद है हमारा उसका वो निर्वाचन के तौर पर सामने आएगा, ये आर्टिकल चौवन ये कहता है। अब देखिए आर्टिकल छप्पन ये क्या कहता है, राष्ट्रपति की पदावधि। पदावधि कितनी है हमारी राष्ट्रपति की? पांच वर्ष है। और ये बताता कौन है, तो ये आर्टिकल छप्पन बताता है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए आर्टिकल सत्तावन ये क्या कहता है, पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता क्या है, पात्रता क्या होनी चाहिए पुनर्निर्वाचन के लिए, यानी यदि कोई व्यक्ति दोबारा खड़ा होता है तो उसके लिए क्या क्या पात्रता होनी चाहिए, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे देखिए आर्टिकल अट्ठावन राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताएं, मतलब आइए आपको राष्ट्रपति बनना है, मान लीजिए एक्स व्यक्ति है, एक्स व्यक्ति है, इसको क्या बनना है, ये राष्ट्रपति बनने की इच्छा रखता है कि मैं बड़ा होके राष्ट्रपति बनूंगा, तो आपके के पास क्या क्या चीजें होने चाहिए, आप किस कैटेगरी में आना चाहिए, ये सब कौन बताता है, तो आर्टिकल अट्ठावन बताता है कि आपके पास क्या अर्हताएं होनी चाहिए। नाक टेढ़ी, मुंह टेढ़ा, गर्दन टेढ़ी, नौकनी, ये सब नहीं। जैसे भारतीय होना, आप भारतीय हो, आप वोट डालते हो, आपकी एक उम्र बताई गई है, जो एक उम्र हो गई हो आपकी, ये सब चीजें डिफाइन की गई हैं। अब देखिए आर्टिकल नंबर उनसठ, अनुच्छेद उनसठ, राष्ट्रपति पद के लिए शर्तें क्या क्या हैं इसके बारे में बताया गया है। और अनुच्छेद साठ कहता है राष्ट्रपति की शपथ, जो राष्ट्रपति शपथ लेगा वो आर्टिकल साठ बताता है। आगे देखिए अनुच्छेद इकसठ, अनुच्छेद इकसठ कहता है राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाए जाने की प्रक्रिया, ये बताता है। महाभियोग क्या नहीं क्या है, राष्ट्रपति के पद को हटाया जाना, राष्ट्रपति को क्या है, राष्ट्रपति पद से हटाया जाना, राष्ट्रपति पद से हटाया जाना, ये क्या कहलाएगा, महाभियोग कहलाएगा। आगे देखिए अनुच्छेद बासठ, राष्ट्रपति पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित करने का समय, आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि, तो ये इतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखिए आर्टिकल तिरसठ, तिरसठ क्या है, भारत का उपराष्ट्रपति, इंपॉर्टेंट है आपका। आर्टिकल तिरसठ ये कहता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति भी होगा, तो आर्टिकल तिरसठ ये बात करता है। आगे देखिए अनुच्छेद चौसठ ये कहता है, ये क्या कहेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद चौसठ क्या कहता है कि जो उपराष्ट्रपति होगा ये राज्यसभा का सभा का पदेन भी होगा, पदेन सभापति होगा, यानी राष्ट्रसभा को ये संबोधित करेगा, इंपॉर्टेंट है।
आगे देखिए, आगे क्या है, आर्टिकल नंबर पैंसठ ये कहता है राष्ट्रपति पद के में आकस्मिक रिक्ति के दौरान या उनकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति का राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना और कृत्यों का निर्वहन करना। देखिए इसमें पूरा आपको नहीं देखना है, आपको बस मुद्दे की बात देखनी है। और मुद्दे की बात क्या है, तो मुद्दे की बात यह है कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना, कब कार्य करेगा और कृत्यों का निर्वहन करना कब कार्य करेगा, जब उनकी अनुपस्थिति हो, यानी राष्ट्रपति जब है नहीं तो उपराष्ट्रपति कार्य करेगा राष्ट्रपति के काम, राष्ट्रपति के हिसाब से। और यह कार्य या यह अधिकार देता कौन है, तो ये देता है आर्टिकल पैंसठ, यह अधिकार उन्हें देता है। तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। आगे आर्टिकल छियासठ, ये उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, उपराष्ट्रपति होगा इसका निर्वाचन कैसा होगा, यह आर्टिकल छियासठ डिसाइड करता है। देखिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और इसके लिए आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, आपको हमारे ऐप नाम क्या हमारा है, एग्जाम वेब, इसको डाउनलोड कर लेना है, वहाँ आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। और यदि आपको कोई दिक्कत आती, कोई क्वेरी करनी है तो हमारे कुछ व्हाट्सएप नंबर हैं, इन पे आप संपर्क कर सकते हैं। कौन कौन से नंबर हैं, तो seven nine zero five four zero seven four double zero, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं, या फिर आप nine six four three six two two eight zero one, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। दोनों नंबर हमारे हैं, आप संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए तो आर्टिकल सड़सठ उपराष्ट्रपति की पदावधि पाँच साल होगी, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए आर्टिकल अड़सठ उपराष्ट्रपति पद, पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन कराने का समय, आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि, तो ये उतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है, इसको छोड़ देंगे, स्किप करेंगे। आगे देखिए आप थोड़ा स्पीड में पढ़ेंगे क्योंकि आर्टिकल ज़्यादा है और जो मैंने आपके लिए इंपॉर्टेंट थे वो मैंने आपको बता दिए हैं, सब इंपॉर्टेंट नहीं है तो अब हम लोग जल्दी जल्दी करके पढ़ेंगे। आगे देखिए उपराष्ट्रपति द्वारा शपथ लिया जाना, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और आगे कौन सा हमारा है, अन्य आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति कृत्यों का निर्वाह करना, यानी राष्ट्रपति कोई आकस्मिकता आ गई है, कोई इमरजेंसी है तो आपको राष्ट्रपति पर राष्ट्रपति के कार्य करने का निर्वहन करना, यह अनुच्छेद सत्रह सत्रह सत्तर ये कहता है। आगे देखिए इकहत्तर राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित असंगत विषय, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। असंगत यानी संबंधित, ठीक है, संबंधित विषय। आगे देखिए बहत्तर अनुच्छेद, तो ये क्या है, ये बताता है दंडादेश का निलंबन। क्या है, दंडादेश का निलंबन, यानी क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है क्षमादान।
तो क्षमादान की बात अनुच्छेद बहत्तर में होती है। आगे क्या है हमारा? तो अनुच्छेद तिहत्तर, संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार और मंत्री परिषद, ये तिहत्तर बात करता है। आगे देखिए आर्टिकल चौहत्तर, राष्ट्रपति की सहायता और सलाह लेने के लिए मंत्री परिषद, तो ये इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। पचहत्तर देखते हैं, मंत्रियों के बारे के उपबंध, ठीक है, मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध और भारत का महान्यायवादी, ठीक है, भारत का महान्यायवादी ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, भारत का महान्यायवादी, जो इसके लिए ये भी आर्टिकल पचहत्तर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आर्टिकल छिहत्तर क्या कहता है? तो ये कहता है भारत का न्यायवादी महान्यायवादी है, इस सरकारी कार्य का संचालन करेगा, तो ये आपके लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट बन जाता है। आगे कौन सा हमारा है? भारत सरकार के कार्य का संचालन, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और अठहत्तर क्या कहता है? राष्ट्रपति को जानकारी देने आदि के उपसंबंध में प्रधानमंत्री के क्या कर्तव्य हैं, तो ये इतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसके लिए हमको स्किप कर देंगे। आगे देखिए संसद, ये अध्याय दो है। इससे पहले अध्याय वन हमारा क्या था? अध्याय वन था हमारा कार्यपालिका, और दूसरा अध्याय क्या हमारा है? वो है संसद। तो साधारण में क्या कहेंगे, देखिए सेवेंटी नाइन सबसे पहले तो संसद का गठन कैसे होगा, इसके बाद अनुच्छेद अस्सी राज्यसभा की संरचना कैसी होगी, और अनुच्छेद इक्यासी लोकसभा की संरचना कैसी होगी, ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। और बयासी प्रत्येक जनगणना के पश्चात पुनः समायोजन, तो ये इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। अनुच्छेद तिरासी दोनों सदनों की अवधि क्या होगी, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और अनुच्छेद चौरासी सदनों के सदस्य के लिए क्या अर्हताएं होनी चाहिए, जो सदन में लोग बैठ रहे हैं उनके पास क्या क्या होना चाहिए, ये अनुच्छेद चौरासी बात करता है। आगे देखिए सदन के सत्र, सत्रावसान और विघटन, ये अनुच्छेद पैंतालीस पर पचासी बात करता है, ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए है। और अनुच्छेद छियासी इसको देखते हैं, सदनों में अभिभाषण और क्या है, और उनको संदेश भेजने का उपराष्ट्रपति का अधिकार, ये उतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसको हम लोग स्किप कर देंगे। और राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण सतासी, यानी विशेष अभिभाषण कौन सा है, छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त को यदि आपने डीडी नेशनल डीडी नेशनल जब आता था तो उसमें दिखाया जाता था। इसके इसके अलावा जब छब्बीस जनवरी हो उसके एक शाम पहले राष्ट्रपति जी आते हैं, भाषण देते हैं, किसी भी न्यूज़ चैनल पर आप देख लीजिएगा आते हैं, तो वो इसके बारे में बताता है, ठीक है। इतना खास इंपॉर्टेंट है नहीं, फिर भी आप इसे नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट हो सकता है। आगे देखिए आर्टिकल सतासी अठासी सॉरी, यह कहता है सदनों के बारे में मंत्रियों और महान्यायवादियों के अधिकार क्या क्या हो सकते हैं, ये अनुच्छेद अठासी डिसाइड करता है। इसके बाद नवासी, राज्यसभा का सभापति और उपसभापति, ये भी आपके इंपॉर्टेंट है। सभापति कौन होगा? उपराष्ट्रपति होंगे ना, उपराष्ट्रपति। लेकिन जो उपसभापति होगा ये सदन से ही चुना जाएगा, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और क्या हमारा नब्बे देखिए, नब्बे क्या है? उपसभापति का पद रिक्त होना, पदत्याग करना और पद से हटाया जाना, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल नब्बे। अनुच्छेद इक्यानवे का कहता है सभापति के पद में कर्तव्यों का पालन करना या सभापति के रूप में कार्य करने के लिए उपसभापति के अन्य व्यक्ति की शक्ति, तो ये उतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। बाद में देखिए, जब सभापति या उपसभापति को पद से हटाया जाने की कोई संकल्प विचाराधीन है तो उसका पीठासीन ना होना, ठीक है। यदि आपके ऊपर क्या है, जैसे मान लीजिए कोई एक्स व्यक्ति है, उस पर क्या है और ये इस समय क्या है, सभापति है सदन का, चाहे लोकसभा और राज्यसभा, और उसी के ऊपर अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है, तो वह उस चुनाव में उस संकल्प में विचाराधीन नहीं हो सकता, उसमें वह खुद निर्णय नहीं ले सकता है। तो इतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखिए, लोकसभा और उसके अध्यक्ष उपाध्यक्ष, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और चौरानवे, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना, पदत्याग करना, पद से हटाया जाना और लोकसभा का, ठीक है, यहाँ से लोकसभा ही होगा, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। अनुच्छेद पचानवे, अध्यक्ष पद के कर्तव्यों का पालन करने या अध्यक्ष के रूप में कार्य करने की उपाध्यक्ष तथा अन्य व्यक्तियों की शक्ति, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे कौन सा है, जब अध्यक्ष उपाध्यक्ष के पद से हटा जाने का कोई संकल्प विचाराधीन है तब उसका पीठासीन ना होना, तो ये भी इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए है नहीं। अनुच्छेद सत्तानवे देखते हैं, सभापति और उपसभापति तथा अध्यक्ष उपाध्यक्ष के वेतन और भत्ते, तो ये भी इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। और संसद का सचिवालय, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है, ठीक है, संसद का सचिवालय, अनुच्छेद अट्ठानवे। आगे क्या है हमारा अगला तीसरा कौन सा है, कार्य संचालन। संसद के बाद क्या आएगा, कार्य संचालन, तो अनुच्छेद निन्यानवे आता है। अनुच्छेद निन्यानवे का कहता है सदस्यों द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान, तो ये अनुच्छेद निन्यानवे कहता है। अनुच्छेद सौ क्या कहता है, सदनों में मतदान रिक्तियों के होते हुए भी सदनों के कार्य करने की शक्ति और गणपूर्ति, तो ये इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए है नहीं, ठीक है। आगे देखिए, सदनों की सदस्यों की निर्हताएं, यानी जो सदन में सदस्य सदस्य होंगे उनके पास क्या क्या अर्हताएं होनी चाहिए, उनको क्या क्या हो सकते हैं कि जिस प्रकार से वो सदस्य बन सकते हैं, तो ये सब उसमें बताया गया। तो ये इतना खास आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, तो इसको हम लोग स्किप करेंगे। इसके बाद क्या है, सदस्य और उसके सदस्यों की शक्तियां, विशेषाधिकार और उन्मुक्तियां, ये भी उतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं, तो उसको भी हम स्किप कर देंगे। विधायी कार्य देखते हैं, सबसे पहले विधायी कार्य क्या क्या है। विधायी कार्य में एक सौ आठ अनुच्छेद क्या है, कुछ दशा में दोनों सदनों की संयुक्त बैठकें, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दोनों सदन यानी कौन से, लोकसभा और क्या है प्लस राज्यसभा, तो इन दोनों सदस्यों की एक साथ बैठक, ये अनुच्छेद एक सौ आठ बताता है, तो यहाँ पे ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अनुच्छेद एक सौ नौ देखिए, धन विधेयकों के संबंध में विशेष प्रक्रिया, जो धन विधेयकों में इसमें विशेष प्रक्रिया अपनाई जाएगी, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये दोनों अनुच्छेद आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पे बन जाते हैं।
आगे कौन सा है? धन विधेयक की परिभाषा क्या होगी? अनुच्छेद 110 कहता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, अनुच्छेद मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 111 विधेयक विधेयकों पर अनुमति, वित्तीय विषयों के संबंध में प्रक्रिया, तो ये इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है तो इसको हम लोग स्किप कर देंगे। आगे कौन सा है? वित्तीय विषयों के संबंध में प्रक्रिया, ये पूछा गया, ये बताया गया है। तो इसमें क्या है? वित्तीय संबंध, वार्षिक वित्तीय विवरण यानी बजट, अनुच्छेद 112, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अनुच्छेद तेरह, एक सौ तेरह सदनों में प्रकरणों में संबंध प्रक्रिया, ये भी उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। अनुच्छेद एक सौ तेरह, चौदह भी नहीं, पंद्रह भी नहीं, सोलह भी नहीं, सत्रह भी नहीं, ये इतना ही खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। आगे देखिए अनुच्छेद 118, साधारणतः प्रक्रिया क्या हो सकती है? प्रक्रिया के नियम, जो सदस्य हैं उसमें कौन कौन सी प्रक्रिया हो सकती है, इतना ये भी हो सकता है, लेकिन इतना खास ये भी इतना है नहीं, ठीक है, तो इसको भी हम लोग स्किप ही करेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आ, इसमें देखिए इंपॉर्टेंट थोड़ा सा मुझको नजर आ गया है, सॉरी। एक तो आपका ये प्रक्रिया के प्रक्रिया के नियम 118, वो 120, अनुच्छेद 120, सदन में प्रयोग की जाने वाली भाषा, सदन में जो भाषा प्रयोग की जाएगी वो अनुच्छेद 120 बताता है, तो ये यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद 120। आगे कौन सा हमारा है? अगला देखिए, राष्ट्रपति की विधायी शक्तियां क्या क्या होंगी, अध्याय 3 ये कहता है, और अनुच्छेद 23 में इसका वर्णन किया गया है कि संसद के विश्रामकालीन काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राष्ट्रपति की शक्ति हो सकती है, यानी जब संसद नहीं है तब भी उसके पास शक्ति होगी राष्ट्रपति के पास कि वो अध्यादेश लागू कर दे, तो ये अनुच्छेद 123 कहता है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद अनुच्छेद 124 भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन, यानी सुप्रीम कोर्ट की स्थापना और गठन अनुच्छेद 124 बताता है, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। इसके बाद 125 भी इंपॉर्टेंट है, और 126, 127, 128, 129, 130 ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 125 क्या कहता है? न्यायाधीशों के वेतन को बताता है, जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश होंगे। 126 कार्यकारी एवं मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति कैसे होगी, 126 बताता है। 127 क्या कहता है? तदर्थ न्यायमूर्तियों की नियुक्ति क्या होगी, अनुच्छेद 128 उच्चतम न्यायालय की बैठकों में सेना सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति का होना, ये भी इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 129 उच्चतम न्यायालय के अभिलेख न्यायालय होना, ये इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है।
एक सौ तेईस, उच्चतम न्यायालय का स्थान क्या होगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे कौन सा है? अनुच्छेद 131, ये क्या बताता है? उच्चतम न्यायालय की आरंभिक अधिकारिता, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 131 का है, ये तो निरस्त हो गया है। इसके बाद अनुच्छेद 132, तो ये उतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। 133 भी आपके लिए कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। उच्च न्यायालयों में सिविल विषयों में, ठीक है, ऊपर क्या है? सिविल विषयों से संबंधित अपीलों के उच्चतम न्यायालय की अपीलीय आधिकारिकता, इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। 134 भी ये इंपॉर्टेंट भी नहीं है आपके लिए। 135 ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। 136 ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। और 137 ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। निर्णयों या आदेशों का उच्चतम न्यायालय द्वारा पुनरावलोकन होना, तो ये 137 ये आपके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। इसके बाद 138 अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय की आधिकारिकता की वृद्धि, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। एक सौ उनतालीस ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। एक सौ उनतालीस का ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। 140 ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। 141 ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए जो मैं बता रहा हूँ उसको मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल पढ़े नहीं इसको, इसका मतलब ये है कि आप इस पर ज़्यादा विशेष ध्यान ना दें। जो मैं बता रहा हूँ उस पर आप विशेष ध्यान दें। एक सौ बयालीस ये भी कुछ खास आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखिए अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस ये क्या कहता है? उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने के लिए राष्ट्रपति की शक्ति, कि राष्ट्रपति जो है ये उच्चतम न्यायालय से परामर्श ले सकता है, ये उसकी शक्ति है, ये भी ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसके बाद अनुच्छेद एक सौ चौवालीस सिविल और न्यायिक प्राधिकारियों और तथा द्वारा उच्चतम न्यायालय की सहायता में कार्य किए जाना, तो ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए है। आगे कौन सा? एक सौ चौवालीस का ये तो निरसित हो गया है। न्यायालय के नियम आदि ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। उच्चतम उच्चतम न्यायालय के लिए अधिकारी सेवक ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। निर्वाचन ये इंपॉर्टेंट आपके लिए कि किस प्रकार से निर्वाचन किया जाएगा, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे क्या है? अध्याय पाँच, भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, इसके बारे में बताया गया है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कौन सा है देखिए, <coughs> सॉरी, अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए, भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे अनुच्छेद एक सौ उनचास भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कौन सा है? नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और उसकी शक्तियां क्या होंगी, और अनुच्छेद एक सौ पचास संघ के राज्य में लेखाओं का प्रारूप क्या होगा, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं एक सौ पचास तक। अब क्या है आपका भाग छः, ये राज्य के बारे में बात करता है। तो पहला अनुच्छेद एक सौ बावन परिभाषा, ये इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरा अध्याय कार्यपालिका। कार्यपालिका में सबसे पहले आते हैं राज्यपाल। तो भाग छह में क्या है, राज्य के बारे में चर्चा की गई है। भाग पाँच में क्या है आपका, भाग पाँच बताया था मैंने आपको, केंद्र सरकार, इसके बारे में बात की गई है, केंद्र, उसके बाद राज्य। तो अध्याय दो में क्या है, राज्यपाल आते हैं। तो सबसे पहले देखिए अनुच्छेद एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन क्या कहता है, राज्यों के राज्यपाल होंगे। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, राज्यों के राज्यपाल होंगे। इसके बाद एक सौ चौवन क्या है, अनुच्छेद एक सौ चौवन, राज्य के कार्यपालिका की शक्तियां क्या होंगी, ये भी इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए राज्यपाल की नियुक्ति कैसी होगी, अनुच्छेद एक सौ पचपन, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और अनुच्छेद एक सौ छप्पन राज्यपाल की पदावधि क्या होगी, ये भी इंपॉर्टेंट है। और अनुच्छेद एक सौ सत्तावन राज्यपाल की नियुक्ति होने के लिए क्या क्या अर्हताएं हो सकती हैं, क्या क्या नियम हो सकते हैं, उस व्यक्ति को क्या आना चाहिए क्या नहीं आना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। राज्यपाल पद के लिए शर्तें क्या हो सकती हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अनुच्छेद एक सौ अट्ठावन। और एक सौ उनसठ राज्यपाल द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ठीक है, आ, तो यहाँ पे इतने आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, ये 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 आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए अनुच्छेद एक सौ इकसठ देख लेते हैं, दंडादेश का निलंबन, ये कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है भविष्य में आने वाली परीक्षाओं के लिए। अगला देखते हैं, अगला हमारा कौन सा है, तो अनुच्छेद एक सौ तिरसठ, इसको देखते हैं। ये क्या कहता है, राज्यपाल की को सहायता और सलाह लेने के लिए मंत्रिपरिषद, ये इंपॉर्टेंट है, मंत्रिपरिषद के बारे में बताया गया है। आगे देखिए आर्टिकल एक सौ पैंसठ, राज्य का महाधिवक्ता, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए, राज्य का महाधिवक्ता होगा एक, और ये आर्टिकल एक सौ पैंसठ कहता है। आगे सरकारी कार्य का संचालन, इसके बारे में देखते हैं। तो राज्य सरकार का कार्य का संचालन, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, किस प्रकार से कार्य करेगी। एक सौ छियासठ और एक सौ सड़सठ होगा अनुच्छेद। राज्यपाल की जानकारी, राज्यपाल को जानकारी देने के संबंध में मुख्यमंत्री के कर्तव्य, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। आगे देखिए अगला कौन सा हमारा है, राज्यों के विधानमंडल का गठन, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ, इंपॉर्टेंट है आपके लिए काफी ज्यादा। इसके बाद एक सौ उनहत्तर राज्यों के विधान परिषदों का उत्पादन सृजन, ये इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। विधानसभाओं का गठन, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और उसकी संरचना का गठन, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है।
आगे राज्यों में विधानमंडलों की अवधि क्या होगी, ये उतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है, फिर भी लिख लीजिए, याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपका, कभी भविष्य में इंपॉर्टेंट बन सकता है। आगे कौन सा देखिए, अगला कौन सा है, राज्यों के विधानमंडलों पात्रता अनर्हताएं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। राज्य के विधानमंडल के सत्र में सत्रावसान विघटन, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे 175, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। 176 ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। राज्यपाल का विशेष अभिभाषण, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसके अलावा सदनों के बारे में मंत्रियों और अधिवक्ताओं के अधिकार, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। आगे क्या है, राज्य के विधानमंडल के अधिकारी, इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। जो विधानसभा होगी उसके अध्यक्ष और उपाध्यक्ष क्या होंगे, तो ये डिसाइड करता है एक सौ अड़सठ, सॉरी अठहत्तर। इसके बाद एक सौ नवासी, नवासी के बाद एक सौ अस्सी, इक्यासी, बयासी और तिरासी, ये आपके सभी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो ये सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। अध्यक्ष उपाध्यक्ष का पद रिक्त होना, पद त्याग करना और पद से हटाए जाना। और एक सौ अस्सी क्या कहता है, अध्यक्ष के पद के कर्तव्यों का पालन करना और अध्यक्ष के रूप में कार्य करने वाली उपाध्यक्ष और व्यक्तियों की शक्ति क्या हो सकती है, अनुच्छेद एक सौ अस्सी कहता है। इसके अलावा एक सौ इक्यासी, जब अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को पद हटाए जाने कोई संकल्प विचाराधीन है तब पीठासीन ना होना, तो इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। और विधान परिषद का सभापति या उपसभापति, ये भी इंपॉर्टेंट है। सभापति उपसभापति का रिक्त होना, पद त्याग करना, पद से हटाया जाना, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक सौ चौरासी ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और एक सौ पचासी तो ये उतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। वेतन भत्ते ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है उतना खास। और एक सौ सतासी ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। राज्य के विधानमंडलों का सचिवालय क्या होगा। कार्य संचालन, तो ये भी उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। सदस्यों की निहरताएं, जो सदस्य हैं उसकी निहरताएं क्या होगी, उसको क्या क्या उसको आना चाहिए ताकि वो एक बन सकता है, तो ये भी उतना खास ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। और आगे देखिए, राज्य के विधानमंडल सदस्यों की शक्तियाँ, विशेषाधिकार, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखिए, आगे क्या है हमारा, विधायी प्रक्रिया। विधायी प्रक्रिया में इंपॉर्टेंट क्या आपका, इंपॉर्टेंट आपका धन विधेयक की परिभाषा, अनुच्छेद एक सौ निन्यानवे, धन विधेयक की परिभाषा क्या होगी ये बताया गया है। इसके अलावा धन विधेयकों की अनुमति, ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए है। ये दो इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पे बन जाते हैं। इसके बाद क्या है, वित्तीय विषयों में संबंध में प्रक्रिया, तो इसमें दो सौ दो इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
वार्षिक वित्तीय विवरण, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके अलावा अन्य सभी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, ये इंपॉर्टेंट नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, और इसके बाद ये पूरा नहीं है आपके लिए इंपॉर्टेंट है इतना खास। इसमें ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, विधानमंडल का प्रयोग की जाने वाली भाषा, ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसके बाद क्या है, राज्यपाल की विधायी शक्तियाँ, तो दो, आर्टिकल 213 ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। विधानमंडल में विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की राज्यपाल की शक्ति क्या होगी, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है। इसके अलावा आर्टिकल 114 क्या कहता है, राज्यों के लिए उच्च न्यायालय क्या होगा, ये इंपॉर्टेंट है। उच्च न्यायालय के अभिलेख का न्यायालय होना, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद 16 उच्च न्यायालय का गठन कैसे होगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। और 17 उच्च न्यायालयों की न्यायाधीशों की नियुक्ति और पद की शर्तें क्या होंगी, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट इतने ही बन जाते हैं, 5 ये आर्टिकल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सॉरी 4 यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। इसके बाद क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो है अनुच्छेद 222, किसी न्यायाधीश का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में अंतरण करना, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके अलावा न्यायाधीशों के वेतन, ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है थोड़ा बहुत। इसके बाद आर्टिकल 123 ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए। कार्यकारी मुख्य न्यायमूर्ति की नियुक्ति करना, और आर्टिकल 124 क्या कहता है, अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति या अपर और अन्य कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति, तो ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके लिए। 124 ये उतना खास इंपॉर्टेंट का इंपॉर्टेंट नहीं है उतने लिए। विद्यमान उच्च न्यायालयों की आधिकारिकता, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। कुछ रिट निकालने के लिए उच्च न्यायालय की शक्ति, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अनुच्छेद 226 ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसके बाद ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए है, और ये भी नहीं है, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी और ये भी नहीं आपका आए। चलिए ये इंपॉर्टेंट आपके लिए अनुच्छेद 231, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय का स्थापना होना। उदाहरण के तौर पर देखिएगा, जो कोलकाता में जो उच्च न्यायालय है उसमें क्या है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और पश्चिम बंगाल दोनों जो है एक ही उच्च न्यायालय से काम चलाते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है अनुच्छेद 131। इसके बाद जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए है। अनुच्छेद 233 ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसके अलावा आगे देखिए अगला का है हमारा, तो और तो सब आपके लिए उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। अब जो हमारा इंपॉर्टेंट बचता है वो आता है सीधा, ये भी नहीं है, हाँ ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अनुच्छेद 241 संघ राज्य क्षेत्रों के लिए उच्च न्यायालय, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और माना कि इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, मैं आपको पुनः बता रहा हूँ क्या करना है। ऐप डाउनलोड करना है, कौन सा ऐप? एग्जाम वेब ऐप। और संपर्क किससे करना है यदि आपको दिक्कत आती है, दो नंबर हैं nine six four three six two two eight zero one या फिर seven nine zero five four zero seven four double zero. किसके लिए? पीडीएफ के लिए। एंड देखिए भाग 9, ये पंचायतों के बारे में हमें बताता है। तो सबसे पहले क्या है, तो सबसे पहले देखिए अनुच्छेद 243 नगर पंचायतें, पालिक नगर पंचायतें, पालिका और सहकारी समितियां, ये सब अनुच्छेद 243 बताता है। यानी ग्राम सभा क्या होगी, पंचायतों का गठन, पंचायतों की संरचना, संस्थानों का रक्षण, ये सब बताता है। तो अनुच्छेद 243 यहाँ पे बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सारे जिसमें है पंचायतों आदि अवधि, अनर्हताएं, ये सब आपके लिए देख लेना है। इसके बाद क्या है, <coughs> भाग नौ का, का भाग है नगर पालिकाएं, ये भी इंपॉर्टेंट है, हाँ ठीक है। चलिए भाग 10 अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र, तो 244 ये क्या है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। और चलिए इतना खास 244 इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। भाग 11 संघ और राज्यों के बीच संबंध क्या हो सकते हैं, जैसे सबसे पहले क्या विधायी संबंध अध्याय पहला हमारा है, तो 200 कौन सा है 45 इतना खास इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है, 245। इसके बाद अपशिष्ट विधायी शक्तियाँ, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद आता है अनुच्छेद दो सौ बावन, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए सहकारी समिति बना विधि बनाने की संसद की शक्ति, ऐसी विधि जो किसी अन्य राज्य के अंगीकार किया जाना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। दो सौ बावन, दो सौ बावन के बाद आता है दो सौ चौवन, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। संसद द्वारा बनाई गई विधियों, राज्यों के विधानमंडलों द्वारा अपनाई गई विधियों की असंगति, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद दो सौ छप्पन इंपॉर्टेंट है आपके लिए अनुच्छेद, राज्यों और संघ की बाध्यता क्या हो सकती है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन के बाद दो सौ सत्तावन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कुछ दशाओं में राज्यों में संघ का नियंत्रण कैसे हो सकता है। दो सौ सत्तावन के बाद आता है आपका दो सौ बासठ, अंतर्राज्यीय नदियों या नदी दोनों जल संबंधी विवादों का न्यायीकरण, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। दो सौ बासठ के बाद दो सौ तिरसठ भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अंतर्राज्यीय परिषदों के संबंध में उपबंध, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और इसके बाद आता है आपका ठीक है, आ, भाग बारह स्टार्ट हो गया। इसमें संपत्ति, संविदा और बाद बताए गए हैं। तो वित्त में बताया गया है, तो वित्त में दो सौ छाछठ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। भारत और राज्यों के संचित निधियों के लोक लेखे, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है दो सौ छाछठ। दो सौ छाछठ के बाद आकस्मिक निधि भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए दो सौ सड़सठ। सड़सठ के बाद दो सौ उनहत्तर इंपॉर्टेंट आपके लिए। संघ और उद्दीकृत संग्रहित अन्य कुछ राज्यों को सौंपे जाने वाले कर, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। दो सौ सत्तर के बाद आपका आता है आता है दो सौ सत्तर, ठीक है, दो सौ सत्तर इंपॉर्टेंट है। संघ द्वारा उद्ग्रहित और संग्रहित संघ राज्यों को विस्तृत किए जाने वाले कर, ठीक है। इसके बाद आता है आपका, और ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, दो सौ अस्सी वित्त आयोग मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है दो सौ अस्सी। दो सौ अस्सी के बाद दो सौ इक्यासी भी इंपॉर्टेंट है। वित्त आयोग की क्या सिफारिशें हैं, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद प्रकीर्ण वित्तीय उपबंध, ये आपके लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद आपका सीधा क्या आता है, राज्यों का उधार लेना, ठीक है, दो सौ तिरानवे, अनुच्छेद दो सौ तिरानवे ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है, अनुच्छेद दो सौ तिरानवे ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद और कौन सा इंपॉर्टेंट आपके लिए है, हाँ जी, अनुच्छेद तीन सौ का, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। तीन सौ का नहीं, तीन सौ एक इंपॉर्टेंट आपके लिए, ठीक है, तीन सौ का भी नहीं इंपॉर्टेंट है, तीन सौ एक इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्या कहता है ये, ये कहता है व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता होगी, ठीक है, तीन सौ एक। और तीन सौ एक के बाद आता है तीन सौ नौ, ये इंपॉर्टेंट है, और सभी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। तीन सौ नौ क्या है, भाग चौदह में संघ और राज्य के बीच अधीन सेवाएं, संघ का राज्य सेवा में करने के लिए व्यक्ति की भर्ती और सेवा की शर्तें। संघ यानी यूपीएससी की बात कर रहा है यहाँ पे, ठीक है, संघ का राज्य सेवा करने वाले व्यक्तियों की भर्ती, यूपीएससी, यूपीपीसी, ये सब बात कर रहा है यहाँ पे, बात हो रही है। दो सौ नौ, दो सौ नौ के बाद आता है दो सौ दस भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, संघ या राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की पदावधि क्या होगी। और दो सौ दस के बाद आता है दो सौ तेरह, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, समरकालीन उपबंध, दो सौ तेरह अनुच्छेद, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। दो सौ तेरह के बाद आता है दो सौ पंद्रह इंपॉर्टेंट आपके लिए, लोक सेवा आयोग यानी राज्य की संघ लोक सेवा आयोग, ठीक है, ये राज्यों के लिए और केंद्र के दोनों, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। दो सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह, तीन सौ सोलह इंपॉर्टेंट है। और तीन सौ राज्यों के सदस्यों की नियुक्ति और पदावधि, इसके बाद तीन सौ सत्रह भी इंपॉर्टेंट है। लोक सेवा आयोग के किसी सदस्य द्वारा हटाया जाना और निलंबित किया जाना, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए दो सौ तीन सौ सत्रह। इसके बाद आता है तीन सौ बीस इंपॉर्टेंट आपके लिए, अन्य सभी इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। लोक सेवा आयोग के कृत्य जो होंगे वो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है आपके लिए तीन सौ बीस। तीन सौ बीस के बाद आता है आपको तीन सौ तेईस इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तीन सौ तेईस, तीन सौ तेईस का का खा प्रशासनिक अधिकरण और तीन सौ तेईस का का अन्य विषयों के प्राधिकरण।
ठीक है, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। इसके बाद आपका भाग पंद्रह आ गया है। भाग पंद्रह में देखिए क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो सबसे पहले देखिए भाग आर्टिकल है तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। निर्वाचनों की अधीक्षण, निदेशन, नियंत्रण निर्वाचन आयोग में निहित होना, ये सब इंपॉर्टेंट आपके लिए है। निर्वाचन किसमें है? भाग पंद्रह में आपको इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद तीन सौ चौबीस, ठीक है, भाग पंद्रह में निर्वाचन है, तो ये भी आपको याद रखना है कि भाग पंद्रह में क्या आता है, निर्वाचन आता है। और इसके बाद कौन सा हमारा इंपॉर्टेंट है, <coughs> अनुच्छेद दो सौ उनतीस, सॉरी तीन सौ उनतीस, निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालयों में हस्तक्षेप का वर्जन होना अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस के अंतर्गत आता है, तो ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। इसके बाद अनुच्छेद तीन सौ तीस इंपॉर्टेंट आपके लिए, लोक सेवा में अनुसूचित जातियों जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण होना, तो ये अनुच्छेद तीन सौ तीस के अंतर्गत आता है भाग सोलह में, ठीक है, भाग सोलह में, तो ये भी आपको याद रखना है। अनुच्छेद तीन सौ तीस, तीन सौ तीस के बाद तीन सौ इकतीस भी इंपॉर्टेंट आपके लिए, लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदायों का प्रतिनिधित्व, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद तीन सौ बत्तीस भी इंपॉर्टेंट है, राज्यों में राज्यों को विधानसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण होना। इसके बाद तीन सौ तैंतीस भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, राज्यों के विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदायों का प्रतिनिधित्व, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और तीन सौ तैंतीस के बाद आपका आता है, आगे देखिए तो आगे कुछ खास दिख नहीं रहा, हाँ जी, तीन सौ तैंतालीस संघ की भाषा भाग सत्रह राजभाषा, तो तीन सौ तैंतालीस संघ की राजभाषा जो हिंदी है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और तीन सौ चौवालीस भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, राज्यभाषा के संबंध में आयोग और संसद की समिति क्या होगी, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तीन सौ तैंतालीस के बाद आता है फिर तीन सौ चौवालीस, ये भी इंपॉर्टेंट है। और चौवालीस के बाद और तो कुछ खास दिख नहीं रहा, हाँ तीन सौ पैंतालीस भी इंपॉर्टेंट, राज्य की राजभाषा और राजभाषाएं, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए है। पैंतालीस छियालीस, अब है आपका तीन सौ पचास, ठीक है, तीन सौ पचास का का ये इंपॉर्टेंट आपके लिए, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएं, ठीक है। हमारा भाग कौन सा था, भाग सत्रह ही था हमारा, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा में सुविधाएं, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। और अनुच्छेद तीन सौ पचास का भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए विशेष अधिकारी, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन भी इंपॉर्टेंट है, हिंदी भाषा के विकास के लिए निदेश होना, निदेश ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए तीन सौ इक्यावन। इसके बाद तीन सौ बावन भी इंपॉर्टेंट है, आपात उद्घोषणा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए तीन सौ बावन। तीन सौ बावन या तीन सौ छप्पन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, राज्यों में के संवैधानिक तंत्र में विफल हो जाने की दशा में उपबंध होना, ये इंपॉर्टेंट है। तीन सौ छप्पन, तीन सौ छप्पन के बाद तीन सौ साठ इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वित्तीय आपातकाल माने उपबंध, ठीक है, ये है आपके लिए। इसके बाद भाग उन्नीस, भाग उन्नीस में देखिए तो आपके देखो कौन सा है, तो इसमें आपका जो आता है तीन सौ, ठीक, भाग उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं, चलिए आगे देखिए तीन सौ, हाँ तीन सौ अड़सठ संविधान का संशोधन करना तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत आता है, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो ये आपको याद रखना है तीन सौ अड़सठ संविधान का संशोधन होना। इसके बाद आता है आपका तीन सौ सतहत्तर, ठीक है, इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है ये। तीन सौ सतहत्तर कौन सा है? भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षा के बारे में उपबंध, ये इंपॉर्टेंट है तीन सौ सतहत्तर। और तीन सौ सत्तर, तीन सौ अठहत्तर भी इंपॉर्टेंट है। लोक सेवा आयोग के बारे में उपबंध दिए गए हैं, ये आपको याद रखना है। और तीन सौ सत्तर, तीन सौ अठहत्तर का का ये इंपॉर्टेंट है। आंध्र प्रदेश विधानसभा की अवधि के बारे में विशेष उपबंध, ये आपको याद रखना है। और बाद बाकी सब तीन सौ उन्यासी से तीन सौ इक्यानवे तक ये निश्चित कर दिए गए हैं सारे। इसके बाद कौन सा हमारा तीन सौ बानवे कठिनाइयों को दूर करने की राष्ट्रपति की शक्ति, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद तीन सौ तिरानवे ये कुछ लघु शीर्षक हैं, संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी भाषा में पाठ निर्देशन, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और तीन सौ चौरानवे का हिंदी भाषा में प्राधिकृत पाठ, ये इंपॉर्टेंट है। और तीन सौ पचानवे तो निश्चित हो ही चुका है, तो ये आपको याद रखना है कि तीन सौ पचानवे क्या है, निश्चित है। तो यहाँ से क्या है, हमारी क्लास कंप्लीट होती है। हमने सारे अनुच्छेद जो इंपॉर्टेंट है वो डिस्कस कर लिए हैं। उम्मीद है वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। और यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको बस एक काम करना है, क्या करना है, ऐप डाउनलोड करना है हमारा, कौन सा नाम है इसका, एग्जाम वेब। क्या नाम है, एग्जाम वेब, इसको डाउनलोड कर लेना है। या फिर आप हमें व्हाट्सएप पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, nine six four three six two two eight zero one या seven nine zero five four zero seven four double zero, इन पर आप संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगली।